तो आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Moto G52 के बारे में। काफ़ी जो है बढ़िया ये फ़ोन है, आपको यूट्यूब पे जितना मैंने इसके बारे में देखा आपको बता दूं काफ़ी जो है बढ़िया ये स्पेक्स के साथ आता है। आपको यहाँ पे display quality, camera, design, build काफ़ी बढ़िया मिलती है। बात करें प्राइस की तो four G B RAM plus sixty four G B ROM के लिए आपको दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देने पड़ेंगे, जो कि काफ़ी सही प्राइस है। Six G B RAM plus one twenty eight G B ROM के लिए आपको जो है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये देने पड़ेंगे। आप चाहे तो इसको फ्लिपकार्ट से भी ख़रीद सकते हैं। यहाँ पे जो है मैंने देखा सेम प्राइस यहाँ पे आपको शो हो रहा है, तो काफ़ी जो है अच्छे प्राइस पे आ रहा है और बहुत ही बढ़िया फ़ोन है। और चीज़ें इसके बारे में जानते हैं और सारा कन्फ्यूजन दूर करते हैं आपका। सबसे पहले बात करते हैं डिस्प्ले के बारे में। यहाँ पे आपको 6.6 इंच की P OLED full H D plus display मिलती है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। यहाँ पे पी ओलेड का क्या मतलब है मैं आपको बता देता हूँ, क्या पता आपको पता हो, लेकिन मैं बता देता हूँ यहाँ पे कि पी ओलेड जो डिस्प्ले होती है काफ़ी जो है पतली रहती है, थिन रहती है और इसकी वजह से जो है ये काफ़ी जो है आपको स्लिम महसूस होगा फ़ोन भी। और यहाँ पे जो डिस्प्ले के जो आप बेजल्स देख रहे हैं बहुत ही कम है, काफ़ी जो है बढ़िया डिस्प्ले आपको प्रोवाइड की जाती है प्राइस के हिसाब से। और यहाँ पे जो है सेफ भी रहता है ये डिस्प्ले, क्योंकि यहाँ पे जो है प्लास्टिक यूज किया जाता है, तो काफ़ी जो है सेफ़ रहता है डिस्प्ले, फूटने का टूटने का जो है डर भी कम रहता है। और कलर्स वगैरह काफ़ी बढ़िया ही आते हैं, कोई दिक्कत नहीं उसमें। और डिस्प्ले की जो बेजल्स हैं मैं कहूँगा बहुत ही अच्छे हैं, पंच होल डिस्प्ले है, काफ़ी बढ़िया जो है आपको यहाँ पे वीडियो क्वालिटी कंटेंट देखने को मिलेगा। बात करें कैमरा की तो यहाँ पे Triple कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलता है, काफ़ी सही लगता है। और यहाँ पे जो है 50 मेगापिक्सल का जो है ऑटो फोकस कैमरा मिलता है, 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा जो कि डेप्थ का भी काम करता है, 2 megapixel macro camera, 16 megapixel का जो है फ्रंट कैमरा आपको प्रोवाइड किया जाता है। फोटोज़ जो है काफ़ी अच्छी आती हैं प्राइस के हिसाब से, वीडियो क्वालिटी जो है काफ़ी सही आती है, फुल एच डी जो है आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं थर्टी एफ पी एस पे, काफ़ी जो है बढ़िया आपको रिकॉर्डिंग का जो है एक्सपीरियंस मिलता है। और फ़ोटोज़ जो है प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया निकल के आती हैं, उसमें कोई भी शक नहीं है। अभी बात करते हैं बैटरी के बारे में। 5000 एम ए एच की बैटरी मिलती है यहाँ पे, 33 वाट की जो है यहाँ पे आपको चार्जर प्रोवाइड किया जाता है, बॉक्स में टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। फ़ोन जो है आपका लगभग एक घंटे में, एक घंटे दस मिनट में हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाएगा, काफ़ी जो है जल्दी चार्ज हो जाता है। बैटरी जो है काफ़ी लंबे समय तक आपकी चलती है, Oled display है, पी Oled display, तो जो है बैटरी कंजप्शन भी जो है कम रहता है। और यहाँ पे जो है आपका बैटरी बैकअप बढ़िया मिलता है। यूसेज पे भी डिपेंड करता है, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अगर ऑनलाइन गेम खेलते हैं तो बैटरी फ़ोनों में जो है ज़्यादा लगती है, लेकिन अगर आप ऑफलाइन गाने सुनते हैं, वीडियो देखते हैं तो बैटरी आपकी जो है ज़्यादा चलती है, तो उस हिसाब से भी है। लेकिन यहाँ पे जो है आपका काम आराम से निकल जाएगा। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, बहुत ज़्यादा आप यूज़ करेंगे तब भी जो है पूरा दिन आपका निकल जाएगा, दिक्कत वाली बात नहीं है।
बात करें processor की, Snapdragon 680 मिलता है आपको। तो यहाँ पे processor अच्छा है, बढ़िया है, गेमिंग आप कर सकते हैं। प्राइस जो है कम है तो उस हिसाब से processor भी जो है, परफॉर्मेंस भी है जो है आपको बढ़िया दी जाती है। तो गेमिंग वगैरह भी अच्छी होती है। डेली टास्क जो रहते हैं आपके व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब, ये सब तो स्मूथली वर्क करेगा, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं होगी, बढ़िया से आपका जो है काम चलेगा। और भी जो है काम होते हैं, वीडियो एडिटिंग, फ़ोटो एडिटिंग, ये सब भी आपका हो जाएगा फ़ोन से। काफ़ी बढ़िया जो है आपका एक्सपीरियंस रहने वाला है परफॉर्मेंस को लेके। और चीज़ों के बारे में बात करें, फ़ोन सपोर्ट करता है फोर जी को, उसके साथ साथ थ्री जी, टू जी को सपोर्ट करता है। फाइव जी ये फ़ोन नहीं है, फाइव जी होता तो बहुत सारे यहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें प्रोवाइड की गई है। फोर जी आप ले सकते हैं, अभी जो है फोर जी लंबा चलने वाला है, because अभी जो है फाइव जी हर जगह पे नहीं मिल रहा है। हाइब्रिड सिम स्लॉट आपको देखने को मिलेगा, दो नैनो सिम लगा सकते हैं आप, या फिर एक नैनो सिम एक माइक्रो एस डी कार्ड आप लगा सकते हैं। एंड्रॉयड ट्वेल्व आपको इसमें मिलता है, दो माइक्रोफोन मिलते हैं, ड्यूल स्टीरियो स्पीकर है, स्पीकर जो है काफ़ी लाउड है, डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट मिलता है। सिक्योरिटी के लिए आपको साइड फिंगरप्रिंट सेंसर आपको देखने को मिलेगा, फेस अनलॉक का भी आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। 169 का फ़ोन ग्राम का जो है फ़ोन है, काफ़ी जो है हल्का है फ़ोन, ठीक है, ये चीज़ बहुत ही बढ़िया लगी। तो फ़ोन जो है बिल्ड के मामले में, डिज़ाइन के मामले में बहुत ही बढ़िया है। बाकी डिस्प्ले भी आपको मैंने बता दिया काफ़ी अच्छी है। तो फ़ोन जो है काफ़ी बढ़िया है, अगर आप लेना चाहें बिल्कुल ले सकते हैं। फोर जी जो है लंबा चलने वाला है, तो फ्लिपकार्ट से आप इसको खरीद सकते हैं।